भारतीय वायुसेना के विंग कमांडर अभिनंदन का नाम हम में से ज़्यादातर लोग सुन चुके हैं। बुधवार सवेरे भारत पाकिस्तान के बीच नियंत्रण रेखा पर झड़प हुई थी और दोनों देशों के लड़ाकू विमानों के बीच डॉग फाइट जारी थी। बाद में पाकिस्तान ने दावा किया कि उसने भारतीय विमान गिराया है और पायलट अभिनंदन उसकी गिरफ्त में है। भारत ने भी माना कि उसका एक पायलट लापता है। बाद में स्वीकार किया कि उसका पायलट पाकिस्तान के कब्जे में है, जिसे जल्द से जल्द रिहा किया जाना चाहिए। लेकिन ये सवाल सभी के दिमाग में है कि विंग कमांडर अभिनंदन आखिर पाकिस्तान में कैसे पहुँचे और उन्हें आखिर पकड़ा कैसे गया। पाकिस्तानी मीडिया ने गुरुवार को इसका ब्यौरा छापा है, जिससे पूरी एपिसोड का कुछ अंदाजा मिलता है। जहाँ अभिनंदन पकड़े गए, उस गाँव के लोगों से बीबीसी ने भी बात की और वहाँ से भी इस बारे में जानकारी मिली है। पाकिस्तानी अखबार द डॉन ने लिखा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के भिम्बर ज़िले में नियंत्रण रेखा से सात किलोमीटर दूर होरान गाँव के लोगों ने उसे बताया कि उन्होंने आसमान में लड़ाकू विमानों के बीच लड़ाई देखी। ध्यान से देखा तो पता चला कि दो विमान हिट हुए हैं, जिनमें से एक तेज़ी से नियंत्रण रेखा के पार चला गया, जबकि दूसरे में आग लग गई और वो तेज रफ्तार से नीचे आने लगा। डॉन के मुताबिक गाँव वालों ने विमान का मलबा गिरते देखा और पैराशूट से सुरक्षित उतरते हुए एक पायलट को भी। पायलट के पास पिस्तौल थी और उसने पूछा कि ये भारत है या पाकिस्तान। इस पर एक पाकिस्तानी ने जवाब दिया कि ये भारत है। ग्रामीणों का दावा है कि पायलट अभिनंदन ने फिर कुछ नारेबाजी की और ये बात पूछी कि भारत में वो कहाँ पर हैं। पायलट ने कहा कि उनकी पीठ में चोट लगी है और पीने के लिए उन्होंने पानी मांगा। डॉन के मुताबिक कुछ नौजवानों को पायलट की नारेबाजी नागवार गुजरी और उन्होंने पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद के नारे लगाए। अभिनंदन ने हवा में गोली चलाई, जबकि नौजवानों ने हाथों में पत्थर उठा लिए। ग्रामीणों के मुताबिक भारतीय पायलट पीछे की तरफ़ आधा किलोमीटर भागा और पिस्तौल का निशाना नौजवानों पर लगाए हुए था। पायलट आगे और ग्रामीण पीछे। तभी अभिनंदन ने फिर कुछ गोलियाँ चलाई ताकि वो डर जाएँ और उनका पीछा ना करें, लेकिन कोई फ़ायदा न हुआ। फिर अभिनंदन ने छोटे से तालाब में छलांग लगा दी, जेब से कुछ सामान और दस्तावेज़ निकाले, कुछ निगलने की कोशिश की, कुछ और कुछ को पानी में नष्ट करने की। नौजवान अभिनंदन से हथियार सौंपने की बात कर रहे थे। उन्हें डर था कि वो फिर गोली चला सकते हैं। कुछ देर दोनों पक्षों के बीच में ऐसी ही बातचीत चलती रही, जिसके बाद अभिनंदन बाहर आने के लिए तैयार हुए, लेकिन उन्होंने बाहर निकलते ही कहा कि उन्हें मारा ना जाए। लेकिन नौजवानों ने उन्हें पकड़ लिया था। कुछ ने उन्हें लात घूसे मारे, वो बेहद गुस्से में थे, जबकि दूसरे उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे थे जो उन पर हमला कर रहे हैं। इसी बीच पाकिस्तानी सेना के लोग वहाँ पहुँचे और विंग कमांडर अभिनंदन को अपनी हिरासत में ले लिया। गुस्साई भीड़ से भी बचाया। हिरासत में लेने के बाद पायलट को भिम्बर की सैन्य इकाई में ले जाया गया और इसके बाद के कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए।